दोस्तों भारत की धर्थी पर अनेक महापुरुष पैदा हुए हैं जिनों ने अपने कारणामे से भारत का नाम विस्तों में उच्छा किया है। ऐसे ही एक महापुरुष है गुजरात के महाराजा दिगवेज सिंग रंजीत सिंग। इनका जम 18 सितंबर 1895 में नावनागर में हुआ था। ये फेमस किर्केटर रंजीत सिंग के बतिजिर थे और अपने चाचा के मिर्तु के अबाद 1933 में जामनागर के महाराजा बने। दोस्तो दिगवेज सिंग जी ने दुत्यविश्यूद के दोरान 600 से जादा पॉलिस मेला और बच्चों को बचाया था। उनके लिए ना सिर्फ अपने घर के दरवाज़े खोल दिये थे बलकि इतने सारे लोगों का 9 सालों तक ख्याल भी रखा उनके खाने, सिक्सा, सुर किया, तब पॉलेंग के सेनिकों ने अपने 500 महलाओं और करीब 200 बच्चों को एक जहाद में बिठा कर समुदर में छोड़ दिया और जहाद के कैप्टन से कहा कि इन्हें किसी भी देश में ले जाओ जहां इन्हें सरण मिल सके, अगर जिंदगी रही और हम बचे रहे तो दोबारा मुलाकात होगी, दोस्तों 500 महला और 200 बच्चों से भरा वो जहाद इरान के बंदरगा पहुचा तो वहां किसी को सरण के अनुमाती नहीं मिली, फिर कई देशों में उनके साथ यही बेवार हुआ, अंत में वो जहाद भड़कते हैं गुजरात के जामनगर के बाद में इन बच्चों में से एक बच्चा पॉलेंड का परधान मंतरी भी बना, अब भी हर सार इन सरणार्टों के वंसर जामनगर आते हैं अपने पुर्वजों को याद करते हैं, पॉलेंड की राधानी वर्सा में कई सड़कों और योजनाओं महराजा दिगवेजे सिं के बारे में आर्टिकल सकते हैं, दोस्तों अगर आपको यह जानकारी अच्छे लगी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें